बहुत ही आदर और सम्मान के योग गांव मांडी खेड़ा के सरपंच भुट्टो साहब, सभी पंच साहिबान, नंबरदार साहब, गांव के बुजुर्गों, नौजवान साथियों, आपने इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी ने जो परिवर्तन यात्रा शुरू करी है, आज आपके गांव मांडी खेड़ा पहुंचने पे आपने जो स्वागत किया, अभिनंदन किया, जो सहयोग और समर्थन देने की बात कही, आने वाले 2024 में प्रदेश में सत्ता का परिवर्तन करने के लिए आपने जो समर्थन देने की बात कही, हम आपके इस बात के लिए बहुत शुक्रगुजार हैं। साथियों, परिवर्तन यात्रा जो है उसका एक मकसद है। आज प्रदेश के हर वर्ग के लोग दुखी परेशान हैं। आज किसान दुखी है, कर्मचारी दुखी है, आज व्यापारी दुखी है, आज कानून व्यवस्था खत्म है, महंगाई चरम सीमा पे है और भ्रष्टाचार का तो कोई मुकाबला ही नहीं है। सत्ता में बैठे लोग जो सरकारी पैसा खर्च होना चाहिए उसको खर्च करने के बजाय कागजों में दिखा करके खाने का काम करती है। उदाहरण आपके सामने है, 2 वर्ष तक पंचायत के चुनाव नहीं कराए और उस 2 साल के अंदर गांव की पंचायतों के लिए जो पैसा सरकार की तरफ से आकर के गांव में खर्च होना चाहिए था, 2 साल तक एक नया पैसा किसी गांव की पंचायत में खर्च नहीं हुआ। क्यों सरपंच साहब, कोई हुआ कि नहीं हुआ था 2 साल? कोई एक पैसा नहीं हुआ। अब फिर पैसे को कैसे खाया जाए, इसके लिए ई टेंडरिंग शुरू कर दी। और जब सरपंचों ने इसका विरोध किया तो मुख्यमंत्री और मंत्री जो है सरपंचों को और ज्यादा अख्तियारात देने की बजाय उनके हकों पे डाका डाल रहे हैं, उनके हक खत्म कर रहे हैं। और ई टेंडरिंग के माध्यम से मंत्री तक के लोग कोई पैसा जो है 8-10% खाना चाहते हैं, चुने हुए लोगों को बेईमान बताते हैं और खुद कैसे पैसा खाया जाए इसके लिए योजना बनाते हैं। हमारे कहावत है, जब बाढ़ खेत को खाने लग जाए तो खेत खत्म हो जाता है। सत्ता में बैठे लोगों ने आज सरकारी धन का दुरुपयोग करना शुरू कर दिया। हैरानी की बात है, चौधरी Om Prakash Chautala जब मुख्यमंत्री थे तो गांव के विकास के लिए करोड़ों रुपए खर्च होते थे। सरकार आपके द्वार कार्यक्रम के तहत अनेक गांव की जो दिक्कत कठिनाई थी उनको दूर किया जाता था। कैसे पीने के पानी का प्रबंध हो उसके लिए पैसा देते थे। रेनीवाल योजना शुरू करी जिससे आधे से ज्यादा Mewat को पीने का पानी मिला। नहरों में पानी दिया, गांव-गांव में विकास के लिए पैसा खर्च किया। उस बजट जो है 2000 करोड़ रुपए का होता था प्रदेश का। आजकल बजट जो है 1,85,000 करोड़ रुपया है, 1,95,000 करोड़ रुपया। बजट तो 1,95,000 करोड़ है और कर्जा हमारे ऊपर 3 लाख करोड़ का है। आज प्रदेश कर्जे में डूबा हुआ है। मुख्यमंत्री कहता है पैसे की कमी नहीं है, एक नया पैसा कहीं खर्च नहीं हो रहा। कानून व्यवस्था के बारे में अभी आपसे खलील साहब बता रहे थे कि किस तरह से जो लोग प्रदर्शन कर रहे थे, जो मरने वाले बच्चों के साथ न्याय मिले, उनके परिवारों को इसकी मांग कर रहे थे, उनके खिलाफ मुकदमे बना दिए। ऐसे मुकदमे बना करके लोगों को परेशान किया जाता है, लोगों को डराया धमकाया जाता है। यहां तक भी महंगाई की हालत ऐसी है कि आज कोई जरूरत की चीज खरीदने जाते हैं तो महंगी मिलती है। खाद महंगा, बीज महंगा, कीड़े मार दवाइयां महंगी, हर चीज के दाम बढ़ गए। पढ़े लिखे बच्चों के लिए ना रोजगार है ना नौकरी है। आज नशे का प्रचलन है, प्रदेश बर्बाद हो रहा है, सरकार को चिंता नहीं है।
इसलिए इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी ने फैसला किया कि प्रदेश में परिवर्तन यात्रा शुरू करी जाए, ताकि ऐसे लोगों से प्रदेश को छुटकारा मिल सके। चौधरी देवीलाल ने 100 रुपए माहवार पेंशन करी थी, आज बढ़ करके 2750 होगी। इनका वायदा था 5100 करेंगे, इन्होंने तो 5100 नहीं करी। आप परिवर्तन लाओ, नए सिरे से इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी को सत्ता में लाओ। 7,500 7500 रुपया महीने की चौधरी देवीलाल की बनाई हुई पेंशन देने का काम करेंगे। हर घर में पढ़े लिखे एक नौजवान को रोजगार देंगे, नौकरी देंगे। जो नौकरी से, रोजगार से वंचित रह जाएगा, उनके बच्चों को 21,000 रुपए बेरोजगारी भत्ता दे करके सम्मान देने का काम करेंगे। मन बहुत था कि आपके साथ बहुत सारी बातें करूं, लेकिन आगे भी जाना है, इसलिए आपसे निवेदन करूंगा, बांडीखेड़ा का हर बुजुर्ग नौजवान इस अगला जो गांव है बड़खली चौक तक इस परिवर्तन यात्रा का हिस्सा बनेंगे और हिस्सा बन करके इस परिवर्तन यात्रा को ताकत देंगे। आप लोग भी परिवर्तन चाहते हो कि नहीं चाहते हो? आप परिवर्तन चाहते हो। एक काम करो, फिर रोज सुबह उठ करके टेलीफोन के ऊपर अपने रिश्तेदारों को, भाईचारे को सलाम करते हो कि नहीं करते हो? करते हो ना? जब मिलता है तो भी सलाम कहते हो। अब जब कोई मिले तो उसको सलाम के साथ परिवर्तन भी कहो, उसको को परिवर्तन करना है। हर बच्चे की जबान पे परिवर्तन आना चाहिए। जब परिवर्तन करने की बात कहोगे तो अपने आप समझ जाएगा कि प्रदेश के अंदर परिवर्तन की जरूरत है। करोगे परिवर्तन? बहुत मेहरबानी, बहुत धन्यवाद।